Hello and welcome friends, हमार एक viewer है सुमित भगत नाम इनका और ये product formula यूज़ कर रहे हैं तो problem आ रहे हैं चलिया ये product formula को जानते हैं, कोई भी formula छोटा नहीं होता, अगर आपने सीख लिया तो वही चीज़ चोटी हो जाती है तो छोटा ही है लेकिन चलिया ये देखते हैं, तो is equal to, अब देखिए multiply करने के लिए करते क्या थे हैं multiply करने के लिए हम एक number को select करते थे, फिर into का sign लगाते थे फिर दूसरे number को select करते थे, फिर into का sign लगाते थे, अगर और भी number हैं तो यहाँ select इस तरह से करके फिर interface करते थे तो यह हमारा multiply होकर आ जाता था ठीक है देख सकते हैं यह multiply होकर आ गया है product के पीछे क्या कहानी है कि यहाँ पर आपको एक formula मिल जाता है product का excel में तो यह product लगाईए और जीतने number से एक साथ select कर जाईए ठीक है इसको बंद करिएगा तो यह answer देदेगा आपका ठीक है अब यहाँ पर calculate कर लेजिए 3, 2, 6 ताइप जा और पूरा calculate कर लेजिएगा 8400 ही आएगा ठीक है अब यहाँ पर बात कर लेता हूँ is equal to बीच में blank column हो तो क्या होगा तो यहाँ पर लिखता हूँ product प्रोडक्ट प्रोडक्ट लिखने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं यह दो है हमारे पास 15 है और 30 है तो इन दोनों को select कर लिया आप डरिये मत बीच में blank column भी है तो कोई बात नहीं है कोई दिक्कत नहीं होगी इसको select करके और यहाँ पर इंटरपेस कर दिजे तो यहाँ 450 आ रहा है चलिए multiply करके दिखा देता हूँ इसका multiply करने पर 450 आता है कि नहीं तो यह देखिए यहाँ पर into कशाइन लगा यह और यहाँ पर और एंटरपेस कीजिए तो 450 ही आएगा यानि कि blank column को यह अपने आप provide कर देता है आपको दिकत न लिजे माली जी एक data यहाँ पर है तो इसको select कर लिजे तो जिसको select करना है कर लिजे comma लगा लगा करके तो यहाँ देखिए यहाँ पर result आपका सामने आ गया तो आयोप की बात समझ में आ गई होगी कि यह product formula काम कैसे करेगा काम तो multiply का ही करेगा लेकिन कैसे करेगा यह बात समझ में आ गई होगी तो thank you for watching this video